आज का पाठ है Raja Kisan aur Nagar, आरंभिक राज्य और अर्थव्यवस्थाएँ, लगभग 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी तक। तो जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे कि टाइमिंग का दिखाया गया है, यहाँ पर जितनी दूर में ऊपर ये काली पट्टी बनी हुई है, आप देखेंगे कि इधर लेफ्ट हैंड से 600 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईस्वी तक की बात है ये, जहाँ पर इस समय के बीच में जो कि 1200 वर्ष की बात है, उसके बीच में ये Raja Kisan aur Nagar, इनके जो आरंभिक राज्य थे और अर्थव्यवस्थाएं थी वो कैसी थी, जो इस पाठ के अंतर्गत हम पढ़ेंगे। तो शीर्षक तो पाठ का बहुत ही आसान है, जिससे कि लगता है कि पाठ जो है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। टाइमिंग आपको यहाँ पर दिखा दी गई है कि कब से कब तक के समय की ये बात है और इसके बीच का पूरा लगभग समय जो है 1200 सालों का है। तो इसी के बीच में Raja Kisan aur Nagar के आ, किस तरीके से आरंभिक राज्य थे और उनकी अर्थव्यवस्थाएं चलती थी, पढ़ते हैं और समझते हैं। जेम्स प्रिंसेप के द्वारा 1830 के दशक में ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का अर्थ निकाला गया। जैसे हम हिंदी में देवनागरी लिपि का प्रयोग करते हैं उसे लिखने और पढ़ने के लिए, वैसे ही अन्य भी लिपियां एग्जिस्ट करती हैं। तो जेम्स प्रिंसेप जो है उनके द्वारा 1830 की बात है, उसके दशक में ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि का अर्थ निकाला गया, यानी उस लिपि को पढ़ने समझने लायक समझा गया, उससे संबंधित जानकारी ली गई, जिनसे राजा अशोक के अभिलेखों और सिक्कों का पता चला। और फिर राजा अशोक के अशोक के जो अभिलेख हैं, जो भी उस युग के लेख हैं, अभिलेख हैं और जो सिक्के हैं, उन पे जो भी कुछ लिखा हुआ है उसके माध्यम से उस उन चीज़ों की जानकारी मिल पाई। कब? जब सन 1830 में जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का अर्थ निकाला। छठी शताब्दी ईसा पूर्व को एक महत्वपूर्ण परिवर्तनकारी काल माना जाता है। अब छठी शताब्दी ईसा पूर्व की बात हो रही है, वो एक बहुत बड़ा परिवर्तन लेकर आया और वो परिवर्तनकारी काल माना जाता है। इसका कारण क्या था? आरंभिक राज्यों और नगरों का विकास, लोहे के बढ़ते प्रयोग और सिक्कों का प्रचलन। जब हमने हड़प्पा सब हड़प्पा सभ्यता के विषय में पढ़ा तो वहां पर आपने देखा था कि तांबा, कांसा और आ, सोने की बात की गई थी। उस युग में लोहा जो है प्रयोग में नहीं दिखता था। यहाँ छठी शताब्दी ईसा पूर्व को की बात हो रही है। एक परिवर्ती परिवर्तनकारी युग माना जाता था, काल माना जाता था। और इसका कारण क्या था? आरंभिक राज्य और नगर का जो विकास हुआ तो उसमें लोहे का बढ़ता हुआ प्रयोग दिखा और सिक्कों का प्रचलन होता हुआ दिखा। पहले मोहरों का प्रयोग होता था, तो अब यहाँ पर सिक्कों का प्रचलन हो रहा है और लोहे का बढ़ता हुआ प्रयोग दिख रहा है। तो एक ये नई चीज आई, परिवर्तन दिखा। इस काल में 16 महाजन पदों का उदय हुआ। 16 महाजन पद जो है देखने को मिले, उससे संबंधित जानकारियां मिली, जिनमें मगध, कौशल, गुरु पंचाल, गांधार, वज्जी, अवंती आदि प्रमुख थे। यानी 16 महाजन पदों की बात हो रही है जिनका उदय हुआ, जो, जो अस्तित्व में आए। तो उन 16 महाजन पदों की जब बात हो रही है, उनमें से ये कुछ प्रमुख थे, बहुत प्रमुख जो महाजन पद थे, जिनमें से कुछ का नाम गिनाया जा रहा है कि मगध, कौशल, गुरु कुरु पांचाल, गांधार, वज्जी और अवंती, ये कुछ प्रमुख महाजन पद थे, वरना 16 महाजन पदों का उदय हुआ था। मगध के जो सबसे शक्तिशाली महाजन पद बनने के कारण थे वो ये थे। मगध जो है वो सबसे शक्तिशाली महाजन पद था। 16 महाजन पदों का उदय हुआ, उनमें से कुछ प्रमुख ये थे जिनके भी हमने नाम पढ़े, लेकिन सबसे प्रमुख जो था, सबसे पहला नाम जिसका आता है वो है मगध का। अब मगध जो है सबसे शक्तिशाली महाजन पद उसके बनने के पीछे के कारण क्या थे? पहला, उपजाऊ भूमि, वहाँ की भूमि जो है बहुत उपजाऊ थी। दूसरा, जंगलों में हाथियों की उपलब्धता थी, यानी वहाँ के जंगलों में हाथी बहुत मिल रहे थे, उसकी बहुत मात्रा में उपलब्धता थी। तीसरा, लोहे की खदानें थी। चौथा, नदियों द्वारा यातायात। और पांचवा जो है, चौथा जो है वो योग्य तथा महत्वाकांक्षी शासक थे, यानी वहाँ के जो शासक थे वो बहुत ही योग्य थे और महत्वाकांक्षी भी थे। और पांचवा ये कि सुरक्षित राजधानियां थी। इस वजह से अब जिस तरीके से आज हम देखते हैं कि वेल डेवलप्ड कोई सिटी होती है तो वो बिग सिटीज़ में आ जाता है, लोग ज़्यादा वहीं पे भागते हैं और गांवों से कस्बों से निकल निकल कर उन्हीं शहरों में जाते हैं क्योंकि फैसिलिटीज़ वहाँ पर ज़्यादा होती हैं। अब इस तरीके से मगध भी जो है एक शक्तिशाली महाजनपद बन गया है क्योंकि उस युग के अनुसार ये फैसिलिटीज़ बहुत बड़ी हुआ करती थी। इस वजह से मगध जो है वो सबसे शक्तिशाली महाजनपद के रूप में सामने आता है। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अशोक सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था। बौद्ध ग्रंथ ग्रंथ जो हमें मिलते हैं, बुद्ध के ग्रंथ, बुद्ध से संबंधित जो ग्रंथ थे हमारे, वो उससे पता लगता है कि अशोक जो है वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध शासक था। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का संस्थापक था। चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो मौर्य वंश का उसने की स्थापना की, वो उसका संस्थापक था। मौर्य साम्राज्य भारत का पहला साम्राज्य था। मौर्य तथा गुप्त साम्राज्य की जानकारी के स्रोत क्या थे वो ये है मौर्य और गुप्त साम्राज्य की जानकारी, यानी जो हमें मौर्य और गुप्त साम्राज्य के विषय में जो जानकारी मिलती है उसके जो कुछ सोर्सेज थे वो क्या थे। मौर्य के थे मेगस्थनीज की इंडिका, कौटिल्य का अर्थशास्त्र, जैन साहित्य, बौद्ध साहित्य, पौराणिक ग्रंथ, अभिलेख जो अशोक के थे और संस्कृत वाङ्मय। तो ये मौर्य जो साम्राज्य है इन सब के माध्यम से मौर्य की समाज की साम्राज्य की एग्जिस्टेंस का पता लगता है, उसकी जानकारी मिलती है। तो ये सारे कुछ पॉइंट्स थे, इन्हें आप जरूर याद रखें, समझें। और गुप्त साम्राज्य के विषय में जानकारी किन चीज़ों से मिलती है? अभिलेखों से, सिक्के से, साहित्य से, प्रशस्तियों से, प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के लिए। तो इस तरीके से जो गुप्त साम्राज्य उसकी जानकारी यहाँ से मिलती है, मौर्य साम्राज्य की यहाँ से मिलती है। मौर्य साम्राज्य में पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे, राजधानी पाटलिपुत्र और चार प्रांत तक्षशिला, उज्जैनी, तोसाली और सुवर्णगिरी। तो मौर्य साम्राज्य जो है प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे, क्योंकि अब ये वेल डेवलप्ड आते थे एक के बाद एक, तो अपने अपने डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग। तो उसमें राजधानी पाटलिपुत्र, फिर चार प्रांत आते थे तक्षशिला, उज्जैनी, तोसाली और सुवर्णगिरी। मेगस्थनीज द्वारा सैनिक गतिविधियों के संचालन के लिए एक समिति और छह उप समितियों का उल्लेख है, जिनके कार्य क्या थे? नौसेना का, यातायात और खानपान का, पैदल सैनिकों का, अश्वारोहियों का, रथारोहियों का तथा हाथियों का संचालन करना। अब जैसे मान लीजिए हमारी जो आर्मी है आज के टाइम में वेल डेवलप्ड है, सब कुछ सब कुछ मैनेज किया जाता है डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग। लेकिन यहाँ पर बात क्या हो रही है, यहाँ पर मेगस्थनीज के माध्यम से किसकी जानकारी मिलती है हमें? मौर्य समाज की। अब मेगस्थनीज द्वारा जो है हमें सैनिक गतिविधियों का संचालन कैसे होता था उस वक्त पर, उसकी जानकारी मिलती है। छह समितियां, एक समिति और छह उप समितियां थी हमारे पास, और उसमें क्या होता था, जिनके कार्य नौसेना का, यातायात का, खानपान का, पैदल सैनिकों का और अश्वारोही यानी घोड़े घोड़े का इस्तेमाल करने वाले लोगों का, रथारोहियों जहाँ रथ का इस्तेमाल होता था, हाथियों का संचालन, ये सब कुछ मैनेज किया जाता था वहां पर। चौथी शताब्दी ईस्वी में गुप्त साम्राज्य का उदय होता है। सामंतवाद का उदय संभवतः इसी काल से माना जाता है। सामंतवादी व्यवस्था जो है वो कब शुरू होती है, ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है जो इसको आपको याद रखना है। वो चौथी शताब्दी ईस्वी में जब गुप्त साम्राज्य का उदय उदय होता है, तो गुप्त साम्राज्य में सामंतवाद वादी जो है वो उनका उदय होता है। और गुप्त साम्राज्य का उदय कब होता है? चौथी शताब्दी ईस्वी में। दक्षिण के राजा और सरदार जो है चोल, चेर और पांड्य जैसे समृद्ध और स्थायी राज्यों का फिर उदय होता है। तो दक्षिण के राजा और सरदार चोल, चेर और पांड्य।
ये दक्षिण के थे और ये समृद्ध भी थे और स्थायी राज्य भी थे। इनका उदय वहाँ हुआ। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से उपज बढ़ाने के लिए लोहे के फाल वाले हलों का प्रयोग। अब लोहे के जो हल हम देखते हैं उनका इस्तेमाल जो है कब से शुरू होता है? छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व ईस्वी पूर्व से उपज बढ़ाने के लिए, यानी खेती बढ़ सके, उपज बढ़ सके, इसके लिए तब से लोहे के वाले जो हल हैं उनका प्रयोग होना शुरू होता है। तो इस तरीके से हर चीज़ जो है उसकी एग्जिस्टेंस जो है एक टाइम पर हुई है। अब वो कौन से टाइम पे हुई है, इनकी खोज की गई, इनके विषय में जानकारियाँ एकत्रित की गई, वही आपको एक एक चीज़ करके बताई जा रही है कि किस तरीके से कौन से काल में किस साम्राज्य के उदय हुआ, उस साम्राज्य के चलते कौन कौन सी चीज़ें जो है सामने आई, प्रयोग में आई और क्या क्या विकास हुआ। अब हल का प्रयोग जो है छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से ही होने लगा और लोहे के हलों का प्रयोग होने लगा, जिससे क्या हो, फसल जो है अच्छी हो, उपज बढ़ सके। छठी शताब्दी ईस्वी ईस्वी पूर्व से छठी शताब्दी के काल में व्यापार के लिए सिक्कों के प्रचलन से विनिमय आसान हो गया। पहले विनिमय होता था, विनिमय का मतलब होता है लेन देन, एक वस्तु लेकर दूसरी वस्तु देना। तो पहले वस्तु विनिमय हुआ करता था, यानी एक वस्तु देकर, आज भी गांव में होता है, अगर बच्चों को आइसक्रीम खानी है तो कुछ अमाउंट गेहूं की, दाल की, चावल की कुछ देकर जो है वो उससे उनसे आइसक्रीम खरीदा करते हैं, कुल्फी खरीदा करते हैं। तो ये कहा जाता है वस्तु विनिमय। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, सिक्के आए प्रचलन में और लोहे का प्रयोग होने लगा, जो अभी पीछे ही हमने पढ़ा, लोहे का प्रयोग होने लगा और सिक्का जो है यूज में आने लगा, वो उसके प्रचलन में आने लगा, वो इस युग से देखने को मिलता है, इस काल से देखने को मिलता है। तो छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व ईस्वी पूर्व से छठी शताब्दी के काल में व्यापार के लिए, यानी चीजें, अब व्यापार कैसे होता है, कोई चीजें खरीद रहा है, ले जाके उसे अपने बेनिफिट्स काउंट करते हुए उसको दूसरी जगह बेच रहा है, ये व्यापार चल रहा है। तो उसके में सिक्कों के प्रचलन से विनिमय आसान हो गया। अब सिक्कों का प्रयोग हो शुरू हो गया है तो उसमें विनिमय जो है, लेन देन जो है आसान हो गया। उच्च स्थिति प्राप्त करने के लिए राजाओं द्वारा देवी देवताओं के साथ जुड़ना, अब उनका विकास हो और अच्छी स्थिति में आ सके, राजाओं ने देवी देवताओं के साथ जुड़ना शुरू कर दिया उच्च स्थिति प्राप्त करने के लिए। ये भी इसी काल से शुरू हुआ। द्वितीय शताब्दी के कई नगरों से छोटे दानात्मक अभिलेखों से विभिन्न व्यवसायों की जानकारी मिलती है। अब द्वितीय शताब्दी जब आती है तो उससे नगरों में हमें और नगरों में उसके अभिलेखों के माध्यम से जो हमें वहाँ उस युग के अभिलेख मिलते हैं उससे हमें पता लगता है कि द्वितीय शताब्दी से बहुत सारे नए व्यवसाय शुरू हुए, जैसे धोबी, बुनकर, लिपिक, बढ़ाई बढ़ई, कुम्हार, स्वर्णकार, लौहकार, धार्मिक गुरु, व्यापारी आदि। तो धोबी जो है आज के टाइम में नहीं होगा कि जिसके पास बहुत पैसा हो गया उसने काम कराया धोबी से और धोबी वाला काम भी जो है अभी पनपा। ये द्वितीय शताब्दी से ऐसे व्यवसायों का पनपना शुरू हो गया था।
कैसे? जिसमें आते हैं धोबी, बुनकर, लिपिक, बढ़ई, कुम्हार, स्वर्णकार, लौहकार, धार्मिक गुरु, व्यापारी। ये सब के सब हमें द्वितीय शताब्दी से नगरों में दिखने लगते हैं। उत्पादों और व्यापारियों के संघ यानी श्रेणी का उल्लेख मिलता है। नए नए उत्पादक और व्यापारी बढ़ते हैं, उनका उल्लेख मिलता है। श्रेणियां संभवतः पहले कच्चे माल को खरीदती थी, फिर उनसे सामान तैयार करके बाजार में बेच देती थी। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व से उपमहाद्वीप में नदी मार्गों और भूमार्गों का जाल कई दिशाओं में फैला और इस तरीके से अब व्यापार जो है बड़े स्तर पर आने लगा और बड़े स्तर पर आने के लिए नदियों के मार्ग तैयार हुए और भूमार्ग तो तैयार थे ही, भू मार्ग जो है लोग इस्तेमाल करते थे, नदी मार्ग भी आने लगे और उस जाल को कई दिशाओं में फैला हुआ देखा गया। अरब सागर से उत्तरी अफ्रीका, पश्चिम एशिया तक और बंगाल की खाड़ी से चीन और दक्षिण पूर्व एशिया तक। तो इस तरीके से व्यापार जो है अपना मार्ग जो है बढ़ाता जा रहा था। गुप्त काल के अंतिम समय में हमें सिक्कों में कमी, आर्थिक गिरावट की ओर इशारा करती है। अब सिक्कों का उदय कब हुआ, उसका प्रचलन कैसे बढ़ा, विनिमय में आसानी होने लगी, व्यापार में सहायता। लेकिन जब गुप्त काल आया तो गुप्त काल के अंतिम समय तक जो है हमें सिक्कों में कमी मिलने लगी और वहां पर आर्थिक संकट दिखने लगा, आर्थिक गिरावट दिखने लगी। तो अभिलेख साक्ष्य इतिहास के प्रमुख स्रोत, अभिलेख साक्ष्य यानी जो अभिलेख मिलते हैं उस वक्त के, जिससे हमें उससे संबंधित जानकारी मिलती है, तो वो प्रूफ के तौर पे अभिलेख के माध्यम से इतिहास के प्रमुख स्रोत मिलते हैं। अभिलेख शास्त्रियों द्वारा अभिलेखों के अध्ययन से बीते काल की भाषा, राजा का नाम, तिथि, संदेश आदि की महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त होती हैं। अभिलेख साक्ष्यों की सीमाएं क्या होती हैं? अक्षरों का हल्के ढंग से उत्कीर्ण होना, जो हमें अभिलेख मिलते हैं उसकी सीमाएं, उससे आप कह सकते हैं कमजोरियां या कमजोरी जो है या कमी जो है वो क्या थी उन अभिलेखों की, वो ये कि उनके अक्षर जो है बहुत ही हल्के उत्कीर्ण किए हुए हैं। पत्थरों पे अगर आप बहुत आ, आ, एकदम अच्छी तरीके से अगर लिखावट की जाए तो काफ़ी मेहनत होगी, लेकिन अक्षरों का हल्की बनावट जो है उत्कीर्ण की हुई थी, इससे थोड़ी प्रॉब्लम हुई उसको जानने में। फिर अभिलेख जो है वो टूट जाने से कुछ अक्षरों का लुप्त हो जाना। अब अभिलेख जो है, अब जब पत्थरों पर जो है कुछ किया जाएगा, अभिलेख मिलेंगे हमें, तो वो टूटते भी हैं, टूट जाने से कुछ अक्षर लुप्त हो गए तो जानकारी भी अधूरी रह गई, वास्तविक अर्थ ना निकल पाना और सम, भाषा का समझ में ना आना, दैनिक प्रक्रियाओं और रोजमर्रा की जिंदगी के सुख दुख का उल्लेख अभिलेखों में ना मिलना। और अभिलेख मिलते तो हैं लेकिन बहुत ही लिमिटेड चीज़ें जो है रिटर्न में मिलती हैं। उसमें आज के टाइम में आदमी अपने सुख दुख जो है ट्विटर पर डाल रहा है, अपने भावनाओं को अपने इंस्टाग्राम पे डाल रहा है, व्हाट्सएप स्टेटस में डाल रहा है। उस वक्त पे तो हमें सिर्फ अभिलेख ही एक माध्यम था। अभिलेख इतना आसान काम नहीं था कि आदमी अपने इमोशंस को लिख सके उस पर। इमोशन ही ख़त्म हो जाता है अगर उसकी अभिलेख में ही अगर व्यक्ति लिखने लग जाए तो बहुत टू द पॉइंट वाली चीज़ें जो हैं हमें मिलती थी। वही एक बहुत बड़ा सबूत बनकर जो है लोगों के हाथ लगता है। उस वक्त की, उस युग की जो है चीज़ें हमें जानकारी के रूप में मिलती हैं अभिलेखों से। प्रस्तर मूर्तियों सहित मौर्यकालीन समस्त पुरातत्व एक अद्भुत कला के प्रमाण थे। वे मौर्य साम्राज्य की पहचान माने जाते हैं और इस तरीके से मौर्य समाज की पहचान बनकर वो मौर्यकालीन मूर्तियां जो हैं हमें पुरातत्व जो के रूप में एक अद्भुत कला के रूप में मिलती हैं। कुषाण शासकों ने स्वयं को देवतुल्य प्रस्तुत किया। अब जो कुषाण शासक थे वो अपने आप को देवतुल्य ईश्वर के समान प्रस्तुत करते हुए दिखे। उन्होंने अपने नाम के आगे देवपुत्र उपाधि भी धारण की। ये भी साक्ष्य मिलते हैं। संभवतः वे चीन के शासकों से प्रेरित थे जो स्वयं को स्वर्गपुत्र कहते थे। तो कुषाण शासकों के जो युग से हमें जानकारी मिलती है वो ये मिलती है कि वो स्वयं को देवतुल्य, देव से अपने आप को समानता प्रस्तुत करते हुए दिखाते हुए दिखे और देवपुत्र उपाधि साथ में धारण करते हुए दिखते थे, नाम के आगे लिखते हुए। तो वहाँ से इस उस युग से ये जानकारी मिली। कुषाण शासकों के राजधर्म को जानने के सर्वोत्तम प्रमाण जो है उनके सिक्के और मूर्तियां थीं। और कुषाण शासकों का राजधर्म उस युग की जानकारी जो है सबसे ज़्यादा जो है उसके जो सर्वोत्तम प्रमाण मिलते हैं वो उनके सिक्कों से और मूर्तियों से ही मिली है। जनपद का अर्थ एक ऐसा भूखंड है जहाँ कोई जन यानी लोग, कुल या जनजाति अपना पांव रखता है अथवा बस जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? जनपद। वो जनपद एक ऐसा भूखंड होता है। इस शब्द का प्रयोग प्राकृत व संस्कृत दोनों में मिलता है। तो जनपद शब्द का प्रयोग हमें प्राकृत में भी मिलता है और संस्कृत में भी मिलता है। जनपद का अर्थ क्या है? एक ऐसा भूखंड जहाँ पे कुछ लोग जो है रहते हैं, बस जाते हैं, तो वो जनपद कहलाता है। लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व से संस्कृत में धर्मशास्त्र नामक ग्रंथों की रचना शुरू हुई। अब छठी शताब्दी ईसा पूर्व की बात हो रही है, तब से संस्कृत में धर्मशास्त्र की जो ग्रंथ है उनकी रचना शुरू हो जाती है और इसमें शासक और समाज के अन्य वर्गों के लिए नियमों का निर्धारण किया गया है। और इन ग्रंथों की रचना में हमें शासक जो मान लीजिए राजा है और समाज उसकी जो प्रजा है उसके सबके लिए जो है नियमों का निर्धारण किया हुआ उन ग्रंथों में दिखता है। सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति होता था जिसका पद जो है वंशानुगत भी हो सकता था। तो सरदार शब्द की संज्ञा मिलती है, जानकारी मिलती है, वो एक शक्तिशाली व्यक्ति होता था, हेड होता है, राजा होता है, शासक होता है, उसी की तरह सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति था। और ये जो पद है वो वंशानुगत पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होने वाला था। उसके अधीन क्षेत्र को सरदारी कहा जाता था और उसके अंडर में आने वाली जो प्रजा है, जनता जो है, उसे सरदारी कहा जाता था।
तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ज़रूर याद रखें। प्रयाग प्रशस्ति, जिसे इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख के नाम से भी जाना जाता है। प्रयाग प्रशस्ति किसे कहते हैं? इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख। ये दो नामों से जाने जाते हैं। दोनों में से कोई भी नाम पूछे तो आप इसको समझें कि रचना संस्कृत में हरिषेण ने की, जो सम्राट समुद्रगुप्त के राजकवि थे। राजकवि का मतलब क्या होता है? एक राजा जो है अपने अंडर में किसी को हायर करता था, तो वो उस वक्त पर बहुत हद तक एक प्रचलन भी था थी कि राजा लोग जो है एक अपना पर्सनल कवि रखते थे जो उनकी प्रशस्ति किया करते थे, गीत उनके पर्सनली उनके लिए सिर्फ किया करते थे। तो समुद्रगुप्त के राजकवि थे कौन? हरिषेण, जिन्होंने संस्कृत में रचना की और उससे हमें ये जानकारी मिलती है, इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख की जानकारी मिलती है, जिसे प्रयाग प्रशस्ति भी कहते हैं। सुदर्शन झील का निर्माण मौर्य काल में हुआ और एक स्थानीय राज्यपाल के द्वारा किया गया था। इसका ज्ञान हमें शक शासक रुद्रदमन के पाषाण अभिलेख से हुआ। पाषाण यानी पत्थर पे अभिलेख जो होता है उससे इससे जानकारी मिलती है। गृहपति घर का मुखिया होता था। गृहपति घर का मुखिया होता था, नाम से ही, शब्द से ही अर्थ निकल रहा है। और घर में रहने वाली महिलाओं, बच्चों, नौकरों पर नियंत्रण करता था। तो गृहपति जो है वो घर का मुखिया है और वो घर में रहने वाली औरतों, बच्चों, नौकरों पर नियंत्रण रखता था। और पाली भाषा में इस शब्द का प्रयोग छोटे किसानों के लिए किया गया है। और पाली भाषा की जब बात की जाती है तो इस शब्द का प्रयोग जो है पाली भाषा में छोटे किसा-, किसानों के लिए किया गया है। मुद्रा शास्त्र पैसों से, आर्थिक से, आर्थिक जानकारी, आर्थिक अर्थव्यवस्था से संबंधित जानकारी से ये मुद्रा शास्त्र जो है सिक्कों का अध्ययन है। तो पैसों से संबंधित जानकारी के शास्त्र को जो क्या कहा जाता है, मुद्रा शास्त्र, ये सिक्कों का अध्ययन है। इसके साथ ही उन पर पाए जाने वाले जो चित्र हैं, लिपि हैं और उनकी धातुओं का विश्लेषण भी इसके अंतर्गत आता है। ऑब्वियस सी बात है कि आप अगर जिस युग में जिस मुद्रा की बात हो रही है और अभी तक उतने ही युग की बात की जा रही है जब सिक्कों का प्रचलन शुरू होता है, फिर एक वक्त पे एक काल में जो है आ, सिक्के जो है कम हो जाते हैं, आर्थिक संकट देखने को मिलता है और एक वक्त पे जो है सिक्कों के प्रचलन बढ़ते हैं और उससे विनिमय आसान हो जाता है। तो मुद्रा शास्त्र जो है उसमें सिक्कों का अध्ययन मिलेगा और उन सिक्कों पर जो चित्र गढ़े गए हैं और जिस भाषा का प्रयोग किया गया है वो सब इसी के अंतर्गत इसकी जानकारी मुद्रा शास्त्र की आएगी। शास्त्र का मतलब यही है कि किसी भी विषय से संबंधित जो वो शास्त्र है उससे संबंधित वो सारी जानकारी प्रोवाइड करे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर देखा कि 600 ईस्वी पूर्व से लेकर 600 ईस्वी तक, जो कि 1200 सालों का जो है यहाँ पर खाका दिया गया है कि इसमें जो जीवन है वो किस किस तरीके से किन चीज़ों का विकास, किन चीज़ों का प्रयोग किस काल में किस शासक के अंतर्गत शुरू हुआ है। बहुत ही आसान था चैप्टर और थोड़े से फैक्ट पर आप ध्यान दें, डेटा जो है थोड़ा सा ज़रूर लर्न कर लें। चैप्टर बहुत आसान है, स्टोरी की तरह पढ़ें, बहुत ही ईजी है। अगर आप ईगरली पढ़ें कि अच्छा इस वक्त पे सिक्कों का प्रयोग शुरू हुआ, इस वक्त पे इन अनाजों को देखने को मिला, इस वक्त पर इन मूर्तियों से, इन पत्थरों से, इन चीज़ों से ये ये चीज़ें शुरू हुई जिनको आज हम नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं, जैसे जिसके बारे में हमें नहीं पता है कि इनका प्रयोग या फिर इनकी एग्जिस्टेंस कब से शुरू हुई है। आई होप कि आपको चैप्टर जो है इसकी summary जो हमने आ, समझाने की कोशिश की, जिससे कि आप इतने बड़े चैप्टर को बहुत ही कम समय में एक ओवरऑल आइडिया ले सके और समझ सके, वो आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से हेल्प कर रहा होगा। अपने दोस्तों से इसे साझा करना ना भूलें, जिससे कि उनको भी एक बड़ी मदद मिल सके। चैनल के साथ यूं ही बने रहें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको टाइमली अपडेट्स यूं ही मिलती रहें।